Nabh Arsh Gyan Kunj चैनल पर आपका हार्दिक स्वागत है। आज हम आपको एक ऐसी प्राचीन सभ्यता की यात्रा पर लेकर चलेंगे, जो अपने विशाल और रहस्यमय इतिहास के कारण आज भी दुनिया के लिए आकर्षण का केंद्र बनी हुई है। ये है प्राचीन मिस्र की सभ्यता, जिसने न केवल अपने समय में कला, विज्ञान और आध्यात्मिकता के क्षेत्र में अपार उन्नति की, बल्कि अपनी अद्वितीय धरोहर से भविष्य को भी प्रभावित किया। मिस्र की सभ्यता का आरंभ और विकास। प्राचीन मिस्र की सभ्यता का आरंभ लगभग इकतीस सौ ईसा पूर्व नील नदी के किनारे हुआ था। नील नदी ने इस सभ्यता को जीवन प्रदान किया। हर साल नदी में बाढ़ आती थी, जो चारों ओर की भूमि को उपजाऊ बनाती थी, और इस उपजाऊ भूमि पर मिस्रवासियों ने कृषि का विकास किया। यही कृषि मिस्र के लोगों की अर्थव्यवस्था का मुख्य आधार बनी और उन्होंने इसके माध्यम से अपना समाज और संस्कृति विकसित की। मिस्र की सभ्यता के कालखंड को मुख्य रूप से तीन प्रमुख भागों में विभाजित किया जाता है: प्राचीन साम्राज्य, मध्य साम्राज्य और नया साम्राज्य। इन तीन कालखंडों में मिस्र के शासकों, जिन्हें फिरौन कहा जाता था, ने अलग-अलग समय में कई अद्वितीय और विशाल संरचनाओं का निर्माण करवाया, जिनमें पिरामिड, मंदिर और विशाल मूर्तियां शामिल हैं। पिरामिड और गीजा का महान पिरामिड। मिस्र का सबसे प्रसिद्ध प्रतीक पिरामिड है, विशेषकर गीजा का महान पिरामिड, जो फिरौन खुफू के सम्मान में बनाया गया था। इसे विश्व के सात प्राचीन आश्चर्यों में से एक माना जाता है और यह आज भी मानव निर्मित एक अद्वितीय संरचना है। पिरामिडों का निर्माण न केवल फिरौन की समाधि के रूप में किया गया था, बल्कि यह मिस्रवासियों की दिव्यता और पुनर्जन्म के प्रति गहरे विश्वास को भी दर्शाता है। गीजा पिरामिड परिसर में खुफू के अलावा खाफरे और मनकोर के पिरामिड भी शामिल हैं। पिरामिडों के निर्माण में लाखों पत्थरों का उपयोग हुआ और हर पत्थर का वजन कई टन का था। इन पिरामिडों के निर्माण में इतनी सटीकता और तकनीकी ज्ञान का उपयोग हुआ है कि आज भी वैज्ञानिक और इंजीनियर इस बात पर शोध कर रहे हैं कि उस समय के लोग इतनी भारी संरचनाओं का निर्माण कैसे करते थे। ममीकरण की प्रथा और पुनर्जन्म का विश्वास। मिस्रवासियों का पुनर्जन्म में गहरा विश्वास था। उनका मानना था कि मृत्यु के बाद भी आत्मा जीवित रहती है और उसे उस शरीर में लौटने का मौका मिल सकता है। इसी कारण से उन्होंने मृत शरीर को ममीकरण की प्रक्रिया से संरक्षित रखने की परंपरा विकसित की। ममीकरण एक जटिल प्रक्रिया थी जिसमें विशेष पुजारियों द्वारा शव को अलग-अलग प्राकृतिक तत्वों का उपयोग कर सुरक्षित रखा जाता था। ममीकरण की प्रक्रिया में शरीर से सारे तरल पदार्थ और अंगों को निकालकर उसे विशेष तेलों और रेजिन से संरक्षित किया जाता था। इसके बाद उसे पट्टियों से लपेटा जाता था ताकि शरीर को लंबे समय तक सुरक्षित रखा जा सके। फिर उस ममी को एक विशेष ताबूत में रखकर पिरामिड या किसी मंदिर में समाधि दी जाती थी। ये प्रक्रिया केवल राजाओं और उच्च वर्ग के लोगों के लिए ही नहीं थी, बल्कि धनवान और प्रतिष्ठित नागरिक भी इसका लाभ उठाते थे।
धार्मिक मान्यताएं और देवी देवता। प्राचीन मिस्रवासियों के जीवन में धार्मिक मान्यताओं का अत्यधिक महत्व था। उनका धर्म बहुदेववादी था और वे सैकड़ों देवी देवताओं की पूजा करते थे, जिनमें से प्रमुख थे रा सूर्य देवता, ओसिरिस मृत्यु और पुनर्जन्म के देवता, आइसिस माँ और प्रेम की देवी और होरस रक्षा का देवता। हर देवता का अपना एक विशेष मंदिर था और उनकी पूजा विधियों में पवित्र अनुष्ठानों का आयोजन किया जाता था। मिस्र के धार्मिक ग्रंथों में आत्मा के जीवन, मृत्यु और पुनर्जन्म का विस्तार से वर्णन मिलता है। फिरौन को देवताओं का प्रतिनिधि माना जाता था और यह विश्वास किया जाता था कि उसकी मृत्यु के बाद वह देवताओं के साथ स्वर्ग में विलीन हो जाता है। hieroglyphs चित्रलिपि का अनोखा रूप। प्राचीन मिस्रवासियों ने अपनी सभ्यता के विकास में hieroglyphs यानी चित्रलिपि का अनूठा योगदान दिया। यह एक विशेष प्रकार की चित्रलिपि थी जिसमें चित्रों और प्रतीकों का उपयोग करके संवाद किया जाता था। मिस्रवासियों ने अपनी धार्मिक और ऐतिहासिक जानकारी को चित्रलिपि के माध्यम से पत्थरों, पपायरस और मंदिरों की दीवारों पर अंकित किया। इस चित्रलिपि की खोज से हमें उस समय की धार्मिक मान्यताओं, ऐतिहासिक घटनाओं और दैनिक जीवन के बारे में गहरी जानकारी मिलती है। विज्ञान, गणित और चिकित्सा। प्राचीन मिस्रवासियों ने विज्ञान, गणित और चिकित्सा के क्षेत्र में भी महत्वपूर्ण योगदान दिया। वे नक्षत्रों के अध्ययन में निपुण थे और उन्होंने समय का मापन करने के लिए एक कैलेंडर प्रणाली विकसित की थी। वे गणित में भी कुशल थे और उनके गणितीय सिद्धांतों का उपयोग पिरामिड निर्माण में किया गया था। चिकित्सा के क्षेत्र में भी उन्होंने कई अद्भुत उपलब्धियां प्राप्त की, जैसे कि सर्जरी और औषधियों का उपयोग। मिस्र की धरोहर और उसका प्रभाव। प्राचीन मिस्र की सभ्यता ने विश्व को अपनी अद्वितीय धरोहर से प्रभावित किया है। उनका कला और स्थापत्य कौशल, धार्मिक आस्थाएं और रहस्यमयी संस्कार आज भी लोगों के मन में गहरी छाप छोड़ते हैं। मिस्र के पिरामिड, ममीकरण और उनकी देवी देवताओं की कहानियां आज भी हमारी आधुनिक संस्कृति का हिस्सा हैं और हमें उस महान सभ्यता की याद दिलाती है जिसने विश्व के इतिहास में अपनी एक अमिट छाप छोड़ी है। धन्यवाद Nabh Arsh Gyan Kunj चैनल के इस एपिसोड में हमारे साथ बने रहने के लिए। उम्मीद है कि इस जानकारी ने आपके ज्ञान में वृद्धि की होगी और प्राचीन मिस्र की अद्भुत सभ्यता के प्रति आपके मन में और भी जिज्ञासा उत्पन्न की होगी। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें ताकि आप ऐसे ही और भी रहस्यमयी और ज्ञानवर्धक विषयों से जुड़े रहें।